सब्सक्राइब अबर चैनल एंड हिट दो बेल आइकन तो गेट अपडेट अपडेट ओफ यूर वर्ड स्टाइब नर्स के आपके फेवरेट सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है कि कहानी में आपको धेर सारे टोएस देखने को मिल रहे हैं जहाल फिलाल की एपिसोड की बात की जाये तो देखने को मिला की पास साल का गुबार कार्तिक और नायरा ने एक दुसरे के उपर निकाल दिया है जहां कार्तिक ने नायरा को धेर सारी बाते सुनाई उसको भगोडी तक घोशित कर दिया तो वही पर जवाप में नायरा ने कहा है कि ये सब कुछ कार्तिक की वज़े से हुआ है कार्तिक ने ही मुझे भगाया है जस बात को लेकर कार्थिक और नायरा के बीच बहुत चम कर पहस होती है और दोनों की लड़ाई देखने को मिलती है वही पर लड़ने के बाद दोनों मायूस हो जाते हैं और अलग लग जाकर रोने भी लगने लगते हैं वहीं पर नाइरा ने वेदिका से वादा कर दिया है कि जैसे ही काईरफ की तबेर ठीक हो जाएगी वो उसके साथ हमेशा के लिए चले जाएगी यानि कि वेदिका और कार्तिक की लाइफ में लौट कर नहीं आएगी ये सारी बाते सुनकर वेदिका भी मायूस हो जाती है और दादी की पास चले जाती है। जहाँ तादी ने घर बर पूजा रखवाई हुई है और दादी चाहती है कि कार्तिक भी उस पूजा के अंदर आये लेकिन कार्तिक है कि वो कायरव से अपना ध्यान नहीं अटा पा रहा है। दादी कार्तिक को फोन करती है बुलाती है तो कार्तिक दादी को जवाब में कहता है कि अगर खगवान भी आचाए तो भी वो कायरव को छोड़ कर नहीं जाएगा यानि कि दादी को मुँ तोड़ जवाब दे देता है कार्तिक और दादी की बोलती बंद हो जाती है आने वाल आगेगा कि आप अंदर नहीं जा सकती तब नायरा कहेगी कि उसे अपने भाई से मिलना है और उसको राखी बाद नी है जिसके बाद दक्ष बहार आएगा और कहने लगेगा कि कौन सी बहन जो पांस साल पहले ही मुझे छोड़ कर चले गई थी पांस साल बाद तुमें राख एपिसोड में इस बात की हर एक जानकारी के साथ लोटेंगे आपके पास लेकिन दब दक के लिए बने रहे हमारे साथ और साथ ही सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल 24x7 Online News निजम की रिपॉर्ट